आप चुनावी मैदान में उतर रही हैं और वो भी गोरखपुर, जहां कहा जाता है कि गोरखपुर में रहना होगा तो योगी योगी कहना होगा, ये हिम्मत कहां से आ गई?
देखिए, ऐसा है कि पहली बात तो ये है कि मैं निषाद हूँ, kajal nishad मेरा पूरा नाम है, और हमारी माँ फूलन देवी जी जो है वो भी निषाद थी। हिम्मत तो हमारे अंदर जन्म से है, जन्म से ही हमारे अंदर हिम्मत होती है। हमारी जो जनजाति होती है उनके अंदर एक अलग ही जुनून होता है और ताकत होती है और एक हिम्मत होती है।
एक संत के सामने कहां पर टिकेंगी आप?
जहाँ पे अन्याय हो रहा हो वहाँ हम हमेशा आगे बढ़कर हिस्सा लेते हैं। लोगों को जागरूक करने का एक अच्छा जो समाज सेवा का कार्य होता है वो हम करते हैं। लेकिन क्या होता है कि बाबा yogi adityanath जी जो है वो चोला धारण किए हुए हैं, तो लोग उनको संत कहते हैं। हालांकि उनका नाम असली अलग है, अजय बिष्ट उनका नाम है, और वो चोला पहन लिए हैं तो लोगों ने कहा कि वो संत है। मैं
नहीं, मंदिर के महंत हैं, मंदिर तो यहाँ से बगल में दो किलोमीटर की दूरी पे है गोरखपुर में।
जी जी मैं हमेशा ही अपने वीडियो में कहती हूँ कि ज़रूरी नहीं है कि जिसने चोला धारण किया हो वो संत हो, ज़रूरी नहीं है। चोला धारण तो फिर चिन्मयानंद ने भी किया था मेरे भाई। क्या किया था चिन्मयानंद में? चोला धारण करके वो मुमुक्षु आश्रम में वो रहते थे। मुमुक्षु का क्या मतलब होता है कि मोक्ष को धारण करने वाला, मोक्ष की प्राप्ति करने वाला। ये सब जो संत है बड़ी बड़ी बातें करते हैं, जन्म मृत्यु की बातें करेंगे, लोगों को डराएंगे, टोना टोटकों की बातें करके लोगों को डराएंगे, एक डर पैदा करेंगे आस्था के नाम से, चोला धारण कर लेंगे। और काम क्या किया था इन्होंने? एक बच्ची का वीडियो बनाते थे, उनके साथ गलत काम करते थे, उनको ब्लैक।
योगी जी की तुलना आप उनसे क्यों कर रही हैं? योगी जी तो एक हिंदू हृदय सम्राट कहे जाते हैं, उनकी तुलना एक चिन्मयानंद नित्यानंद जैसे लोगों से।
नहीं, उनकी तुलना मैं नहीं कर रही हूं, मैं ये कह रही हूं कि हर चोलाधारी संत नहीं होता, इस बात को समझिए।
योगी जी में क्या कमी आपको दिख रही है?
मैं समझाने की कोशिश कर रही हूँ, सुनिए।
क्या कम, कमी क्या दिख रही है आपको?
योगी बाबा चोला धारण किए हैं, लोग उनको संत कहते हैं, हालांकि सब कहते हैं, कुछ लोग नहीं मानते, उसमें से हम लोग भी है। इसीलिए क्योंकि संत जो होता है ना, उनको किसी चीज़ की मोह माया नहीं होती है, किसी भी चीज़ की मोह माया नहीं होती।
तो सेवा भाव से तो लगे हुए हैं ना।
अरे भाई, वो संसद में जाके रोते भी तो नहीं है, रवि किशन के मजाक उड़ाने पर हंसते भी तो नहीं है। रवि किशन ने, रवि किशन जी ने क्या कहा था जब शमशान घाट का उद्घाटन किया था? रवि किशन जी ने कहा था कि यहाँ मरब यहाँ जलब तो सीधा स्वर्ग में जइब। अरे बाबा कैसे हंस रहे थे, बाबा हंस रहे थे, बाबा ने एक बार भी आपत्ति नहीं जताई। दूसरी बात, संसद में जाके रो रहे कि मैं घर बार छोड़ दिया, मैं ये सब कुछ छोड़ दिया। संत तो छोड़ते ही है, त्याग करते हैं। अरे भाई, किसी डॉक्टर ने तो कहा नहीं था, किसी देश ने तो कहा नहीं था कि सुनिए आप त्याग कर दीजिए, बहुत जो है यहाँ धरती कम होने वाला है, भूकंप आने वाला है, आप त्याग करिए अपना जो सब कुछ, नहीं तो ये जो तहस नहस हो जाएगी।
लेकिन है कि जो हिंदुत्व मॉडल जो योगी जी हैं चाहे modi जी, उनको आप लोग रोक पाएंगे? इतना आसान है? आप खुद चुनाव में मैदान में हैं।
मेरे भाई, ये सवाल अगर आप मुझे 2014 को पूछते तो मैं कहती कि बिल्कुल नहीं मेरे भाई, एक तरफ है पूरा देश, मैं कहती आपको। लेकिन 2014 नहीं है ना, अरे ये हाल दूसरा है, वो हाल दूसरा था, ये साल दूसरा है, वो साल दूसरा था।
क्या बदल गया? इतना जल्दी कुछ बदलेगा थोड़ी।
अरे इतना जल्दी, ये इतना जल्दी है, सात साल हो गए इस बात को, ये इतना जल्दी नहीं है। सात साल में जितनी इनकी मक्कारी थी, जितना इन्होंने झूठ का प्रोपेगेंडा फैलाया था, जितना इन्होंने नफरत फैलाई है लोगों को, लोगों में आपस में लड़वाने की, अलग-अलग देशों के बारे में इनकी अलग-अलग राय जो थी, अलग-अलग चीज़ें, और चीनी को भी झूला झुलवाया था, वो चीनी वहाँ पे अरुणाचल में सौ घर का एक गाँव बसा चुका है, नक्शे में भी आ चुका है, वो वहां से सैटेलाइट से तस्वीरें आ रही है, तब ये ना लाल आंख दिखा रहे हैं, ना कोई घुसा है, ना कोई घुसा हुआ है। ये जो प्रधानमंत्री ने कहा था, घुस गए। अरे बोलिए, मुंह तो खोलिए, क्यों सिल गया? चीन के बारे में आपका मुंह क्यों सिल गया है?
लेकिन सर्वे में तो सबसे लोकप्रिय है अमेरिका के जो
अरे मैं तो कहती हूं कि डूब मरे, डूब मरे मेरे देश का प्रधानमंत्री, जिनका मुंह नहीं खोल रहा है।
नहीं, शब्दों में थोड़ी मर्यादा रखिए, प्रधानमंत्री हैं।
मेरे प्रधानमंत्री, अरे यही शब्द उनके हैं। नहीं नहीं, मैं बिल्कुल प्रधानमंत्री जी की हमेशा मर्यादा रखती हूँ, ये शब्द उनके हैं, इसीलिए मैं उनको सुनाने की कोशिश कर रही हूँ। आपके संज्ञान में वीडियो होगा जहां प्रधानमंत्री जी बोल रहे थे कि डूब मरे मेरे भारत का प्रधानमंत्री, तब तो आपने नहीं कहा कि मर्यादा रखिए। वो जो smriti irani कह रही थी कि चूड़ी भेजने का काम करती हूँ मैं प्रधानमंत्री को, तब तो आपने नहीं कहा मर्यादा रखिए। मतलब हम बोले तो आपको मर्यादा रखवानी है और, और लोगों को मर्यादा रखवानी, वो लोग बोले तो चलेगा। यही कह रही हूँ, दो फाड़ हो गया है क्या भारत का, बंटवारा हो गया है क्या, दो भारत में रह रहे हैं क्या हम, कि ये बोले तो अलग और वो बोले तो अलग। वही तो मैं कह रही हूँ कि इन लोगों ने ही ये भाषा सिखाई है। लोग कहते हैं kajal nishad आप मर्यादा से बात नहीं करती, शालीनता से बात नहीं करती, आपकी भाषा कैसी है। सिखाया किसने है? सिखाया किसने है?
किसने सिखा दिया आपको?
भाजपा ने सिखाया है, इस सरकार ने सिखाया है। बहुत हुई महंगाई की बात, अच्छे दिन आएंगे, पंद्रह लाख आएंगे, हाँ सौ स्मार्ट सिटी बनेगी, दो करोड़ रोजगार, दो करोड़ रोजगार, ले लो ले लो, भाजपा को वोट दो। और हमारी बहनिया smriti irani का वीडियो मैं आपको दिखाऊंगी, तेरह रुपये में शक्कर ले जाइए और modi जी को जिताइए, modi जी को जिताइए, तेरह रुपए में शक्कर। कितना झूठ बोलने का ये लोग काम करते, लोगों को समझ में आ गया। इसीलिए मैं कह रही हूं,
नहीं, विपक्ष के खिलाफ तो आंदोलन तो सब लोग करते हैं, अगर वो आंदोलन कर दी तो आपको इतना मिर्ची क्यों लग रहा है?
अच्छा ठीक है, उनको आंदोलन करना चाहिए, नो डाउट, विपक्ष हमेशा मजबूत मजबूत होना चाहिए। विपक्ष पे इतना हमला, कोई नहीं करता है जितना ये वर्तमान सरकार ने की। नो डाउट विपक्ष भी तो बहुत ज़्यादा मजबूत है, तभी तो ये लोग हमला कर रहे हैं ना। तो विपक्ष पे हमला करो, लेकिन ये जो सारी चीज़ें, जैसे ही आपने मुझे बोला कि भाषा का मर्यादा रखिए, ये कभी किसी पत्रकार ने क्यों नहीं कहा कि modi जी आप भले नाटकीय ढंग से अच्छा भाषण देते हो, लोगों की नस पकड़ लेते हो, कहानी सुनाते हो कि मैं सैनिक बनना चाहता था लेकिन बन नहीं पाया, मैं ये डॉक्टर बनना चाहता था लेकिन बन नहीं पाया, मैं वैज्ञानिक बनना चाहता था और मैं भगोना ऐसे गटर में रख के गैस निकालना चाहता था, मैं साइंटिस्ट बनना चाहता था लेकिन बन नहीं पाया। तब किसी ने कुछ नहीं कहा कि क्या कर रहे हैं modi जी, पढ़े लिखे लोगों का अपमान तो मत करिए। 600 करोड़ की जनता, 600 करोड़ की जनता है, 600 करोड़ की जनता अपने भारत में। भाई इतना बोलते हैं, इतना बोलते हैं कि लोग अब कह रहे हैं बस बाबा अब चुप हो जाइए, कितना बोलते हैं आप।
जनता की काम की बात ही तो बोलते हैं, मन की बात में भी बोलते हैं।
15 लाख आएंगे, जनता कम की बात है, 2 करोड़ रोजगार देंगे, जनता कम की बात है, है लेकिन क्या इसको पूरा किया गया? लोगों से मजाक नहीं बनाया गया। दूसरी बात, बोलते हैं तो है, लेकिन जो उनके मित्र हैं amit shah जी क्या कहते हैं? जुमला होता है ये, ये तो चुनावी जुमला होता है, सच थोड़ी होता है। ये तो उनको भी पता है, जनता को भी पता है कि ये बोलने के लिए जुमला होता है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि जनता के साथ मजाक करने का काम कर रहे हो, जुमला छोड़ते हो आप बड़े बड़े मंच से, जनता से जुमला छोड़ा तुमने कि 15 लाख आएगा, 2 करोड़ रोजगार दूंगा, जुमला छोड़ा क्यों? जनता ने तुम्हें आशीर्वाद, सहयोग, प्यार, आशीर्वाद दिया, बदलाव किया, वोट दिया, पूरे भारत में आपको राजा बनाया, तो आपने क्या जुमला छोड़ा?
काम तो कर रहे हैं ना।
क्या कहा?
शौचालय बना दिए, इतना आपने नहीं देखा, एक्सप्रेसवे बनाया, शौचालय भी पूरा बने तैयार हो गया।
अरे शौचालय उनका सबसे प्रिय काम है, शौचालय उन्होंने बनाया, लेकिन जहां बनाना चाहिए था वहां नहीं बनाया। वो जो पूर्वांचल एक्सप्रेसवे बनाया वहां शौचालय नहीं। कितने लोग आज भी मुझे कह रहे थे, बहुत से जब लोग गए थे कि अरे हम दिक्कत में आ गए थे, महिलाएं जो थी, जो अ, अखिलेश जी की जो अ, रैली में जो लोग गए थे उनको देखने के लिए, उनको सुनने के लिए, वो जो गए थे ताकत दिखाने के लिए, वो कह रहे थे अरे दिक्कत में आ गए, हम कहाँ जाए। तो कब बनाएंगे? सबसे प्रिय काम तो आपने किया ही नहीं modi जी, शौचालय ही बना देते। हाईवे का जो
इसको आप विकास नहीं मानेंगे, आप मजाक उड़ा रही हैं शौचालय बनाने को।
किसका मतलब हाईवे का अगर ये लोग श्रेय ले रहे हैं तो ये then तो समाजवादी की है। एक बार भी देखिए, मैं आपको बताऊं, लोकतंत्र को जिंदा रखना हो तो क्या करना होता है कि जैसे इस सरकार ने शुरुआत की, इस सरकार ने शुरुआत की बनाने की, और फिर वो सरकार हट गई, दूसरी सरकार आई, उन्होंने पूरा किया। होता है ऐसा तो होता ही है। लेकिन जिसने शुरुआत की, जिसका आइडिया था, जिसका विजन था, जिन्होंने स्टार्ट किया, जिन्होंने शिलान्यास किया, उनको जब कार्य पूरे हो गए थे, उद्घाटन हो रहा था, शिलान्यास का शिलान्यास हो रहा था जब, तो एक बार तो श्रेय देते, उनको बुलवाते। देखो ये खूबसूरती है लोकतंत्र की, एक बार तो देते। लेकिन देखिए आप मतभेद आपके हो सकते हैं, मतभेद हो सकते हैं, लेकिन मनभेद भी हो गए हैं इस सरकार में। इन्होंने ये भी सिखा दिया कि मतभेद तो करिए, मनभेद तो पूरी तरह से करिए।
लेकिन अभी जो एक सर्वे आया है, कहा जा रहा है, बहुत मीडिया चला रही है कि इंटरनेशनल सर्वे है कि जो बाइडन को भी सर्वे में पीछे छोड़ दिया लोकप्रियता में, विश्व के सबसे बड़े नेता उभर के प्रधानमंत्री modi आ रहे हैं।
कौन किया सर्वे? चाटुकार मीडिया कहाँ देखे? देखे कहाँ?
तमाम नेशनल मीडिया चला रही है कि
सोशल मीडिया पर जो सच पत्रकार है, जैसे आप हैं, आपने वो ज़मीनी हकीकत, वो सर्वे किया नहीं किया? आपने चाटुकार मीडिया से सुना ना? नहीं भाई, डंका इनका विदेशों में भी अच्छे से थू-थू करके बजा हुआ है। मुझे बताइए, दशहरा आया था, लोगों ने रावण का पुतला नहीं दहन किया, modi जी, योगी जी, amit shah जी का चेहरा लगा कर किया। भाई kajal nishad तो नहीं गई थी ना वो चेहरा लगाने, आप तो नहीं गए थे ना वो चेहरा लगाने, लोगों ने किया है। और विदेशों में भी आपके संज्ञान में वो वीडियो आया होगा, मैं उसकी कड़ी निंदा भी करती हूँ राजनाथ जी की तरह, वो कड़ी निंदा मैं करती हूँ कि वहाँ पे पुतला को खड़ा करके चप्पल चप्पल सब मार रहे हैं। तो ये डंका बज रहा है क्या? और ये अच्छी बात है क्या? गूगल में आप अगर डालो कि सबसे मूर्ख प्रधानमंत्री, सबसे झूठा प्रधानमंत्री, तुरंत modi जी का आएगा। लाइए मैं अभी अभी सबके सामने करके दिखा देती हूँ। ये अच्छी बात है क्या? मेरे भारत का ऐसे ऐसे तो घटी है, घटी है इसलिए सुपड़ा साफ हो रहा है।
मतलब आपके अनुसार लोकप्रियता घटी है।
नहीं घटी होती तो सुपड़ा साफ थोड़ी होता, घटी है।
अच्छा, बंगाल में तो खेला हो गया, यहाँ क्या होगा?
खदेड़ा होगा, हाँ बिल्कुल खदेड़ा हो भाई।
खदेरा होगा।
का हो रउआ लोगन नमस्कार कहतानी। आ 2022 में साइकिल चली नहीं, साइकिल दौड़ी, और 2022 में माननीय akhilesh yadav जी की सरकार बनेगी।
तो ये kajal nishad जी हैं जो कि हम्म जी वहीं वहीं आ रहे हैं।
और मैं एक बात बता दूं, ये पेंटिंग
kajal nishad जी हैं जो कि खूबसूरत भी काफ़ी हैं और बड़ी खूबसूरती से तमाम सवालों का जवाब भी देती हैं और सिर्फ एक्ट्रेस ही नहीं, अदाकार ही नहीं, सोशल एक्टिविस्ट भी हैं और कहीं ना कहीं चित्रकार भी हैं। जो तस्वीर इनकी देखिए, ये इन्होंने खुद बनाया। कहाँ से सीखा आप ये सब?
मैंने सीखा कहीं नहीं था, बस ऐसे रंगों से मुझे थोड़ा प्यार है तो रंग ले लेती हूँ, एक कैनवास ले लेती हूँ और शुरू हो जाती हूँ। कहीं बिना देखे कुछ ऐसे ही कल्पना से करती हूँ। तो एक दिन सोच रही थी बुद्ध जी के बारे में और काफ़ी पढ़ा भी है इनके बारे में, तो मैंने कहा बुद्ध, बुद्ध जी की जो है जी जी चित्र बनाती हूँ, तो बना दिया मैंने।
शांति के प्रतीक है, बिल्कुल।
अभी अभी एक कार्य बाकी है थोड़ा, ये जो आप राउंड देख रहे हो ना, यहाँ पे बुद्धम गच्छम नमामि जो एक होता है उनका मंत्र, वो मंत्र अभी लिखूंगी, अभी बाकी है।
चलिए, तो और भी कुछ तस्वीर हम यहाँ दिखाएंगे। इधर इसको दिखाइए, इसके बारे में कुछ बताइए, क्या है ये, कैसे आपने इसको कैसे सजोया है, बताएं कुछ।
ये अर्धनारीश्वर जिनको कहा जाता है, एक आधा रूप शिव का होता है, आधा रूप पार्वती का होता है, तो अर्धनारीश्वर तो होते हैं, लेकिन इस, इस चित्र को जो है वो मैंने कृष्ण और राधा का भी रूप दिया है, उनको भी अर्धनारीश्वर करेंगे। यहाँ से आधा देखेंगे तो कृष्ण लगेंगे और इस तरफ देखेंगे तो राधा जी लगेंगे। आप शिव भी कह सकते हैं, पार्वती भी कह सकते
अच्छा, कितना टाइम लग जाता होगा ये बनाने में?
हैं। ये तो ऐसे ही शौक है तो बनाती रहती हूँ, कभी एक दिन कभी दो दिन। और ऑयल पेंटिंग है तो सूखने में थोड़ा टाइम लग जाता है, वो एक्रेलिक है तो जल्दी सूख गए थे।
तो हुनर से तो भरपूर हैं और इस बार चुनावी मैदान में भी हैं। देखना दिलचस्प होगा कि क्या कुछ नतीजे आते हैं और क्या बदलाव होता है इस बार उत्तर प्रदेश में या नहीं होता है। बड़ी बेबाकी से तमाम सवालों का इन्होंने जवाब दिया। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलता है अगली वीडियो से, बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।